वेलकम माई डियर फ्रेंड्स माई यूटूब चैनल एगरी बिया चूवन दोस्तो आज हम आपसे बात करने वाले हैं विविन क्रिटकल स्टेज जो की फिल्ड क्राप में पाये जाते हैं दोस्तो यहां पर आपको एक बात बताना चाहूंगा कि यह जो है बैंक एफो यूप पिडीटी पीजीश, टीजीटी, पीजीटी पीट अन जितनी भी कम्यूटेटरी एजम में यहां से एक-डो-तीन कोश्चें हमेशा पूछे जाते हैं दोस्तो इसलिए मैं आपसे रोग करूँगा वीडियो लास तक वाच करिएगा तो आईए वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के दोस्तों जैसा कि आप यहां देख सकते हैं पहला हमारा है rice crop जो कि field crop के अंतरगत आता है इसके अगर critical stage की बात करें दोस्तों तो यहां आप देख सकते है penical initiation stage है लेकिन इससे एक पहले stage आती है जिसको हम booting stage के नाम से जानते है booting stage होता है दूसरा penical initiation stage होता है दोस्तों और यहां आप देख सकते है heading stage है और last में flowering stage है इस रकार rice के चार critical stage होते है booting stage, penical initiation stage heading stage and flowering stage और दोस्तों एक और खास बत बता दूँ एक होता है IW upon CPE ratio जिसमें की rice का सबसे अधिक होता है 1.2 यह बहुत ही exam में हर बार पुछा जाता है दोस्तों IW upon CPE ratio हमेशा पुछा जाता है rice का सबसे जादा होता है 1.2 दोस्तों इसको याद रखिएगा बात करते हैं next wheat की तो wheat में जो है आपका लगभग 4-5 stage पाई जाते हैं पहला होता है crown root initiation stage दूसरा होता है दोस्तों tillering stage और तीसरा होता है jointing stage jointing जिसको बलते हैं और चौथा होता है flowering stage पाचमा होता है milking stage और छटमा होता है critical stage पाई जाते हैं wheat में और इसके IW upon CPE ratio की बात करें दोस्तों तो इसका होता है 0.9 दोस्तों यह बहुत important होता है यह भी exam में पूछा जाता है बात करते हैं next next है mage mage की बात करें दोस्तों तो mage जैसा कि आप जानते हैं इसको जो है cereal crop की रानी कहा जाता है और इसके critical stage की बात करें दोस्तों तो इसके दो critical stage होते हैं बहुत ही important टेसलिंग और ग्रेंट फिलिंग स्टेज इस स्टेज पे इनको इरिएशन की ज्यादा हो सकता होती है दोस्तों इसका भी जो है IW5 CP Ratio सेम वीड के एकॉर्डिंग ही होता है 0.9 और नेक्स्ट वाप की बात करें दोस्तों तो नेक्स्ट है मारा सोरघम सोरघम की बात करें दोस्तों तो इसके दो क्रिटकल स्टेज होते हैं पहला है फ्लावरिंग और दूसरा है ग्रेंट फॉर्मेशन स्टेज नेक्स्ट बात करें दोस्ते हैं तो नेक्स्ट है हमारा कुंबा कुंबा का बात करें तो दोस्तों ये हेडिंग और फ्लावरिंग इसका बहुत ही महतपूर इस्टेज होता है इरिगेसन का और नेक्स है दोस्तो रागी क्राप, रागी का जो है critical stage की बात करें तो होता है primordial initiation और दूसरा होता है flowering, flowering और primordial initiation इसका बहुत ही critical stage होता irrigation का, अब बात करते हैं दोस्तो आइल seed crop की जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, आइल seed crop की बात करें दोस्तों, तएल seed crop में हमारा है पहला ground nut, ग्राउंन ढट की बात करें दोस्तों, तो पहला इसका stage होता है flowering, flowering और दूसरा होता है pegging, पेगिं और तिसरा होता है pegging initiation और तिसरा होता है pot filling, pot development, यहाँ पे अप्ध सकते हैं flowering है, दूसरा है pig initiation, तीसरा penetration and pot development दोस्तों यह बहुत important है क्योंकि हमेशा exam में पूछा जाता है कि pegging stage जो है किस crops related होता है तो दोस्तों pegging जो है हमारा groundnut से होता है यह बहुत important है दोस्तों groundnut में pegging stage पाई जाती है अब बात करते हैं next है हमारा स्वय आबीन स्वय बात करें दोस्तों इसमें दो stage पायते हैं blooming और seed formation stage जिसमें irrigation की बहुत जयदा सकता पढ़तीे next बात करें दोस्तों next हमारा है season season में blooming to maturity stage पर irrigation की बहुत ज्यादा पकरते है next बात करें दोस्तों next है sunflower सनफ्लावर की बात करें दोस्तों तो सनफ्लावर में क्या होता है कि आपका two weeks before और two weeks after flowering जो है इसके बहुत ही important crystal stage होते हैं नेक्स्ट सेफ्लावर this if loveer की बात करें तो यह जो होता है प्राम रोस्टेटू फ्लावरी इसके लिए बहुत से खास बात कर्हें पुछाता है कि सका ऑय investir की डिक रहीं और सबसे हाई होता जैसा अगर dramrik कर दो इसको आप याद रखिएगा नेग्सट यह दोस्तों देख सकते हैं आप यह कैष्टर ग्च्टर की बात करें दोस्तों तो इसका जो है सबसे critical history होता है full growing period और इस पे बहुत ही जरूरी होता है और next बात करें दोस्तों तो next है cotton, cotton की बात करें तो flowering और ball formation stage पर एरिगेशन बहुत याउसक होता है और बात करें next crop की तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं टोबैको है टोबैको का immediately after transplanting पर इसके लिए बहुत इरिगेशन की आउसकता पड़ती है next है दोस्तो sugar cane sugar cane की बात करें तो maximum vegetative stage पर इसमें बहुत ही ज़्यादा आउसकता पड़ती है इरिगेशन की next crop की बात करें दोस्तों तो next है हमारा vegetable, vegetable की बात करें तो onion onion, onion में जो है bulk formation to maturity stage पर जो है बहुत ज़्यादा इरिगेशन की आउसकता पड़ती है next है tomato, tomato की बात करें दोस्तों flowering और fruit setting वाले time पर ज़्यादा इरिगेशन की आउसकता पड़ती है next है दोस्तो chillies, chillies की बात करें दोस्तों flowering stage ही बहुत ही critical stage होता है legumes, legumes की बात करें दोस्तों तो पहला उसमें alfalfa alfalfa की बात करें दो तो इसमें immediately after cutting for hay crop अगर हम hay crop ले ले लेते हैं तो उसके बाद तुरंत आउसकता पड़ती है और साथ ही साथ flowering for seed crop जब flowering आता है seed crop के लिए तो उस समय जो है alfalfa में irrigation की आउसकता पड़ती है bins की बात करें दोस्तों तो flowering और pot setting stage पर irrigation की business आउसकता पड़ती है next दोस्तों P, P की बात करें दोस्तों तो इसमें flowering and pot formation stage पर ज़्यादा irrigation की आउसकता पड़ती है और अन्य कुछ important crop है जिसके हम critical stage को आप से discuss करेंगे पहला है coconut coconut की बात करें तो nursery stage to root enlargement stage पर जो है बहुत ज़्यादा irrigation की आउसकता पड़ती है दोस्तों बात करते हैं next नेक्स है potato पर जो है to bear initiation or maturity stage पर बहुत ज़्यादा irrigation की आउसकता पड़ती है next दोस्तों बनाना में जो है throw out the growth मतलब entire life इसको जो है irrigation की आउसकता पड़ती है next crop की बात करें दोस्तों तो next है citrus citrus में जो है विसेश कर flowering fruit setting और enlargement के time ज़्यादा आतर irrigation की आउसकता पड़ती है next है दोस्तों mango mango की बात करें तो flowering stage पर ज़्यादा आउसकता पड़ती है coffee की बात करें दोस्तों flowering और fruit development पर ज़्यादा आउसकता पड़ती है तो I hope दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा और वीडियो आपको पसंद आया हो ज़रूर comment करके बताएं एड वीडियो का धिक से धिक like and subscribe and share करें दोस्तों